धर्म क्या है? आज की इस वीडियो में हम बिस्तार से जानेंगे लोगों में अधिक भ्रांतियां फैल रही है क्या आखिर धर्म चीज क्या है? कोई इसे खिलावना समझता है तो कोई इसे कुछ समझता है आईए हम आपको बताते हैं कि धर्म क्या है? परमात्मा की भक्ति और प्राप्ति करना धर्म है परमात्मा सर्ब ब्यापक, सर्बग्य और सर्ब सक्तिमान है सर्ब ब्यापक होने से वह हर जगा ब्याप्त है कोई जगा उससे खाली नहीं है फिर भी हम उसे देख नहीं पाते परमात्मा को इन बाहरी आँखों से नहीं देखा जा सकता है उसे चेतन यानि की आत्मा ही देख सकती है आत्मा इस सरीर में मन के साथ लगकर सरीर का रूप बनी बैठी है आत्मा मन के साथ लगकर इंद्रुयों को द्वारा बाहर जाकर संसार में भटक रही है और इस तरह अपने अंदर रहते प्रभु को नहीं देख पाती है यद किसी तरह आत्मा का मन से चुटकारा हो जाए तो आत्मा अपने सुभावा नुसार अंतर मुखी हो जाती है और ब्रम्रण्ड में प्रभु के भिन भिन रूपों को देख सकती है आत्मा अनेक जन्मों के संसकारों से आवरत होकर मन के साथ लग भोगों में लगी पड़िये यह अधोगति को प्राप्त हो रही है अपने आप उलट कर ये अंदर नहीं जा सकती है जब परमात्मा की अभिव्यक्त रूप धारा आत्मा को प्राप्त होती है तो आत्मा उलट कर अंदर जाती है सरीर में नौ दरवाजे हैं दो आख, दो नाख, दो कान, मुह और दो मलमूत्र भी सरजन द्वार यह सब बाह जगत में खुलते हैं इन नौ द्वारों के ऊपर दो भूमद्ध के बीच माथे पर वह इस्थान होता है जिसे सिव नेत्र, दसवाद्वार, तीसरा नेत्र या ब्रम्ब रंधन भी कहा गया है यह इस्थान एक चौराहा है जहां से आत्मा उलट कर अंदर जाती है प्रभु धाराएं यहां आत्मा से मिल इसे उलट कर अंदर ले जाती है अता इस स्थान पर ध्यान लगाकर आत्मा को उर्द गति देने के साथ ही धर्म की सुरुवात होती है। इस काम में प्रभु अभिभ्यक्त रूप धाराओं का विशेश योगदान है। जिन के बिना आत्मा ना सिमट कर इस स्थान में आ सकती है और ना उर्द गति को प्राप कर सकती है। परमात्मा के 33 अभिभ्यक्त रूप हैं 12 प्रगास रूप 11 नाद रूप 8 सोम रूप संत प्रजापत और एक इंद्र परमात्मा इन में से कोई भी रूप जब आत्मा को प्राप्त होता है तब वह इसे उलटकर अंदर लाता है। संत के अंदर 11 रूप समाए र प्रत्यक्ष आत्मा को अंतर मुखी बनाता है। बिना अंतर मुखी धारा प्राप्त की धर्म की समझ नहीं आती। धर्म अंतर अभिभ्यक्त प्रभु धाराओं पर आधारित है। जब जीव के पाप कर्म समाप्त प्राय होकर पुन्य कर्मों का उदय होता है। तब बिन हरी क्रपा मिले नहीं संतर इसी तरह आदि ग्रंथ में कहा है कर्म होई सत्गुर मिलाए इसाई धर्म में ऐसे लोगों को इस्टाइमपेड कहा है अतह ऐसे जीव ही संत से मिल प्रभु प्राप्ति का मार्ग अपनाते हैं प्रभु अविभक्त धाराएं आवरं नश्ट कर आत्मा को उपर ले जाती हैं प्रभु ग्यान धाराएं दे कर प्रभु रूप बनाती हैं क्योंकि ये प्रभु धाराएं प्रभु से प्रगट हैं अतह प्रभु के समान ही सरबग्य चेतन आनंद रूप हैं इसके द्वारा दिया गया ज्यान पूर्ण ज्यान होता है अताह धर्म सदा से इस्वरी ज्यान धाराओं द्वारा दिया गया पूर्ण ज्यान है कुछ लोगों का विचार है कि धर्म बुद्धि के विकास पर निर्भर करता है और वह लोग सोचते हैं कि जैसे जैसे मनुष्य उन्नत करता है वैसे वैसे नया विक्सित धर्म प्रगट होता है उनके ख्याल में परमात्मा बुद्ध के बिकास के साथ धर्म का नया रूप प्रगट करता है इस तरह की धारना से ऐसा लगता है कि समय समय पर परमात्मा पिछली भूल सुधा कर नया नियम सिखाता है इस तरह की बात कहने वाले भूल जाते हैं कि परमात्म पूर्ण और सर्व सक्तिमान है वह समय और इस्थान की पारिद से बाहर है भूत वर्दमान भविश्य की सब कुछ जानता है उसे भूल होना संभव नहीं है अताहा धर्म विकाश वाद्व से सिध्धान्त पर नहीं बल्कि अंतर, अविव्यक्त, प्रभु ग्यान पर आधारित है धर्म इसुरीय ग्यान धारा पर आधारित है अताहा सत्य और सनातन है इसलिए मनुष्य की बुद्ध का दखल नहीं है बल्कि ब्रम्भ ग्यान आधारित है बेद में धर्म को सनातन कहा है इसा मसील ने बाइबिल में कहा है मैं कोई नया धर्म सिखाने नहीं आया हूँ मैं पूर्ब संतों के धर्म को पुनाह ताजा करने के लिए आया हूँ दोस्तों जानकारी पसंद आई हूँ तो चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैसरी कृष्ण